Addition of angular momentum के बाद हम कुछ ऑपरेटर्स को देख लेते हैं, angular momentum के ऑपरेटर्स को, ठीक है। Specially L X operator, L Y operator, L Z operator और एल स्क्वेयर ऑपरेटर, ठीक है। इनको कंसिडर करते हैं, इनकी हम देखते हैं कि एक्सप्रेशन क्या होती है ऑपरेटर्स की और इनके कुछ Commutation Relation इनके आपस में वो देखेंगे हम, और इनकी आइगन वैल्यूज़ और आइगन, आइगन वैल्यूज़ देखेंगे इनकी। ये जो ऑपरेटर्स हैं आ, कौन सी आ, इनकी आइगन वैल्यूज़ होती हैं। एल स्क्वायर ऑपरेटर जो है इसकी हम जानते हैं कि ये होती है इसकी आइगन वैल्यू, ठीक है। तो आइगन वैल्यूज़ की ये होती है, और अगर हम एल की मैग्नीट्यूड निकालना चाहते हैं तो बस इसका अंडर रूट ले लेते होते हैं जो कि नॉर्मली लिया जाता है, और एच कट का स्क्वायर अंडर रूट कैंसिल हो जाता है, तो ये इसकी मैग्नीट्यूड ये आ जाती है। और एल स्क्वायर ऑपरेटर का की आइगन वैल्यू ये होती है, और इसी तरह एल जी ऑपरेटर की आइगन वैल्यू जो होती है वो एम एच कट होती है, और एम की वैल्यूज़ हम जैसे पहले भी देख चुके हैं इस तरह से होती हैं। तो ये एट द एंड इसकी बस आइगन वैल्यू इक्वेशन हम लिख देंगे। इससे पहले हम ये प्रूव करेंगे कि कौन कौन से ऑपरेटर आपस में कम्यूट करते हैं और किन किन ऑपरेटर्स की आपस आपस में जो आइगन फंक्शन होगा वो सेम होगा, ठीक है। तो ये सिंपल सी इसमें चीज़ें करेंगे, और आ, मैं कुछ वेज भी बता दूंगी कि इन केस अगर Commutation Relation को प्रूव करने का कोई पार्ट आ गया तो वो किस तरह से किसको कर सकते हैं। तो जहन में एक तरह से एक मेथड हो जाएगा कि इन केस अगर ऐसा कुछ आया तो हम वो कर पाएँ। तो आ, सबसे पहले हम इन ऑपरेटर्स को देखते हैं कि क्या होता है। तो angular momentum बाय डेफिनेशन हम जानते हैं कि ये इसके इक्वल होता है। तो R operator is R operator, और ये जो पी ऑपरेटर है it is minus iota h cut delta, ठीक है। इसकी जगह अगर माइनस अयोटा एच का डेल्टा हम लिखें तो iota minus iota h cut बाहर आ जाएगा और ये आर क्रॉस डेल्टा हमारे पास आ जाएगा। और अगर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में हम इसको लिखना चाहें तो ये x i hat plus y j hat plus z k hat, this is R, ठीक है। ये मैं दूसरी बड़ी ब्रैकेट यूज़ कर लेती हूँ। आर क्रॉस डेल्टा जो है वो क्या है, partial by partial x i hat, partial by partial y j hat and partial by partial z k hat. Del square लिखते लिखते यहाँ पे डेल्टा स्क्वायर नहीं लिखना शुरू कर देना, ध्यान रखना है कि यहाँ पे डेल है, सिर्फ डेल्टा स्क्वायर नहीं है। ओके हो गया। तो ये यहाँ तक हमने ये देख लिया। अब एल के हम एल एक्स कंपोनेंट, एल ये तो एल हमने लिखा ना, तो L x L y and L z component हम इसका निकालना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें ये क्रॉस प्रोडक्ट को फाइंड आउट करना होगा बाय डिटर्मिनेंट मेथड। तो ये मैं करती हूँ। तो ये L is equals to minus iota h cut बाहर रहने देंगे, और ये जो अंदर है ना इसको हम डिटर्मिनेंट में लिखते हैं। यहाँ पे फर्स्ट जो है इंट्रीज एक्स वाई जी और यहाँ पे partial by partial x, partial by partial y, partial by partial z. अब इसको एक्सपेंड करते हैं और एल ऑपरेटर की हम वैल्यूज़ देखते हैं। तो ये मैंने इसको दोबारा यहाँ पे लिख दिया है। तो ये अयोटा एच कट और i hat as it is, this this cancel out and ये इसके साथ प्रोडक्ट और फिर इसका इसके साथ, तो y into partial z minus z into partial y, ठीक है। ये फर्दर जो डिटर्मिनेंट हम करते हैं मैं डायरेक्ट कर रही हूँ। तो minus j hat minus sign by formula आता है एक्सपेंशन में, तो ये कैंसिल, तो ये x into partial z partial by partial z, तो ये z into partial by partial x, ठीक, प्लस के हैट उसके लिए हो जाएगा ये और ये कैंसिल, तो x partial by partial y minus z partial by partial, no no y partial by partial x, क्योंकि ये है ना, तो ये वाला डिटर्म, तो ये इसका हमने एक बड़ा कर दिया। ये आई हैट है, इसे अयोटा नहीं समझ लेना। तो हम अब ये जो iota h minus iota h cut है, ये सबसे मल्टीप्लाई कर देते हैं ताकि एल एक्स और एल वाई की वैल्यू हमें पता चल जाए। तो आई हैट बाहर ही रहने देते हैं और ये अंदर माइनस अयोटा एच कट, ठीक है, times y by partial z minus z partial by partial y, ठीक, और इसको ये क्लोज कर दिया। फिर ये ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये अयोटा एच कट और जे हैट और ये partial by partial z minus z partial by partial x, ठीक हो गया। तो ये plus k hat minus iota h cut minus ही आएगा इसके साथ, तो ये अंदर ये वाला, तो ये आई हैट के साथ अब जो ये सारी क्वांटिटी है ना, ये एल एक्स है, ठीक है, ये एल एक्स ऑपरेटर हो गया। ये जो ये जे के साथ जो पूरी क्वांटिटी ये है ना, ये एल वाई हो गया, और जो के के साथ ये पूरी क्वांटिटी है ये एल जी हो गया, ठीक है। तो L is equals to I hat L x plus j hat L y plus k hat L z. और ये याद रखना है कि ये जो ये है ना, इन यूनिट वेक्टर्स के साथ प्लस साइन लेना है, और अगर नेगेटिव आ रहा है तो वो उसे अंदर ले जाना है एल एक्स की वैल्यू में, क्योंकि हम जो वेक्टर्स लिखते होते हैं वो ऐसे लिखते होते हैं, ठीक है। तो ये प्लस इधर होना चाहिए, ये ना हो कि ये नेगेटिव इसके साथ लिखा और इस सारी वैल्यू को एल एक्स कह दिया, ऐसे नहीं करना। आई हैट को पॉजिटिव रखना है और सारे नेगेटिव शेटिव नेगेटिव शेगेटिव इसमें डाल देने इसकी वैल्यू में। तो एल एक्स की वैल्यू हमारे पास आ चुकी है minus iota h cut y by partial z, z partial by partial y, ठीक है। ये एल एक्स की वैल्यू होगी, ये एल वाई जो है वो अयोटा एच कट और X partial by partial Z Z partial by partial X. और इसी तरह एल जी जो है वो minus iota H cut X partial by partial Y minus Y partial by partial X. और ये सारे नेगेटिव है तो उसको भी नेगेटिव करने के लिए ये कर देंगे, यहाँ से नेगेटिव कॉमन ले लेंगे, ये बाहर ये प्लस हो जाएगा, हो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, बस साइन आपके चेंज कर दिए तो सारे ऐसे मतलब एक ही जैसे हो जाएंगे। यहाँ पे हमने ये मोमेंटम्स की वैल्यू को इंसर्ट किया है ना, इसके अलावा ये भी चीज़ की जा सकती है कि ये जहाँ पे मोमेंटम पी था ना, इसकी जगह हम मोमेंटम की वैल्यू ना पुट करें और इसकी जगह हम P X component, P Y component and P Z component ऐसे लिख दें। तो यहाँ पे ये जहाँ डेल ऑपरेटर आए यहाँ पे P X P Y P Z कर दें, तो इस तरह से भी एक फॉर्म निकल आएगी वहाँ से। वो भी मतलब एक तरीका है राइट करने का, जैसे ये इस तरह से आ जाता है, ठीक है। तो ये एक्सपेंड करने के बाद तो एक ये चीज़ हो सकती है। और उसके अलावा जो एल स्क्वायर ऑपरेटर है, एल स्क्वायर होता है L X square, L Y square और एल जी स्क्वायर, इस ऑपरेटर का स्क्वायर प्लस इस ऑपरेटर का स्क्वायर प्लस इस ऑपरेटर का स्क्वायर, इसे हम एल स्क्वायर ऑपरेटर कहते हैं। और इनके जो Commutation Relation है, Commutation Relation अगर इनके लिखे जाएं तो जो एल स्क्वायर है ये इन तीनों के साथ कम्यूट करता है, एल स्क्वायर एल एक्स और इज इक्वल्स टू ज़ीरो होता है, ठीक है। इसी तरह L square L Y is equals to zero और इसी तरह L square L Z is equals to zero. तो it means कि एल स्क्वायर एल स्क्वायर और एल जी दोनों सिमल्टेनियसली हम डिटरमिन कर सकते हैं और एक कोई आइगन फंक्शन जो है इन दोनों का आइगन फंक्शन होगा एट अ टाइम। इसको जब इस पे अप्लाई करेंगे theta and phi, L square operator अगर स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में देखें सिर्फ थीटा डिपेंडेंट होता है और फाई डिपेंडेंट, इसलिए मैंने इसके ये थीटा फाई की है, आर पे डिपेंडेंट नहीं होता ये Angular Momentum Operator. और इसी तरह एल जी भी, ठीक है, इन दोनों का ये फ़ायदा होता है। तो ये फिर एल स्क्वायर इस पर अप्लाई करेंगे तो ये eigen value of L square operator times the same function दे देता है। और अगर इसी तरह एल जी अगर ये थीटा फाई इस आइगन फंक्शन पे अप्लाई किया जाए तो ये इसकी करस्पॉन्डिंग आइगन आइगन वैल्यू दे देता है, ठीक है। तो ये आइगन वैल्यूज़ इक्वेशन है for L square operator and L Z operator. और ये नॉर्मली इनके साथ कोई क्वांटम नंबर एल और एम भी आ रहे होते हैं, जो कि हम देखते हैं कि ये एल ये वाला ऑपरेट ये वाला मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है और इसमें एम का भी फैक्टर होता है क्योंकि ये एल जी भी इस पर अप्लाई हो रहा होता है ना, तो इसमें ये एम यहाँ पे आ रहा होता है, तो इसमें एल एम भी लिखा जाता है क्योंकि इसमें आ, ये जनरेट करता है इन क्वांटम नंबर्स को।
इनमें ये क्वांटम नंबर मतलब मौजूद होते हैं, तो इसलिए मतलब कि ये इसमें है कंपोनेंट का, इसलिए तो ये आइगन वैल्यूज़ इक्वेशन है इन दोनों के लिए, और ये Commutation Relation है एल स्क्वायर और एल एक्स कंपोनेंट्स के लिए। और ये अगर इन इनके आपस में Commutation Relation देखें तो वो तो ये आपस में कम्यूट नहीं करते, ठीक है, ये आपस में कम्यूट नहीं करते। एल एक्स एल वाई है तो यहाँ पे अयोटा एच का टाइम्स एल जी आ जाएगा, ठीक है। ये साइक्लिक रूल अगर देखा जाए तो अगर एल एक्स और वाई है ऐसे तो नेक्स्ट जो आएगा ये जी आएगा, ठीक है। और इसी तरह एल वाई एल जी करें, अगर एल वाई एल जी करें तो नेक्स्ट साइक्लिक में एक्स है ना, यहाँ पे एक्स आ जाएगा। इसी तरह जी और एक्स करें, एल वाई आ जाएगा तीसरा। तो अगर इसका ये रिवर्स ऑर्डर कर देना, अगर मैं इसको ऐसे लिखती एल वाई एल एक्स, तो साइक्लिक ऑर्डर ये क्लॉकवाइज हमने किया था ना, ये एल एक्स एल वाई, तो ये अगर मैं उल्टा कर दूंगी वाई और एक्स कर दूंगी तो minus iota H cut L Z हो जाएगा। तो ये मैं मैंने बस बता दिया। तो इन Commutation Relation को प्रूव भी किया जा सकता है इनकी ये जो अभी वैल्यूज़ हमने देखी थी ना उनसे। तो आ, तो मैंने ये साइड में प्रूव किया हुआ है, मैं यहाँ पे ना सिर्फ उसकी इमेज साथ अटैच कर देती हूँ, किसी ने करनी हुई तो कर लेना, टाइम क्योंकि कम है इसलिए ये ये एल एक्स की वैल्यू होगी, एल वाई और ये एल जी, ठीक है। एल एक्स एल वाई का मैं अगर किसी भी एक को ले लूँ, साथ दूसरों का सिमिलरली कैलकुलेट हो सकता है Commutation Relation. तो L X L Y minus L Y L X, ठीक है। तो यहाँ पे एल एक्स और एल वाई की वैल्यू पुट की, ये एल एक्स है, ये एल वाई है, इनके ये अयोटा एच कट ये स्क्वायर बन गई क्योंकि ये दोनों के साथ था। तो ये माइनस एल वाई और एल एक्स, एल वाई पहले लिखा, एल एक्स फिर लिखा, फिर इनका प्रोडक्ट लिया, ठीक है। और प्रोडक्ट लेने के बाद ये फिर इन पे जिनके प्रोडक्ट रूल बनते थे वो उन पे अप्लाई किए, और इट रिक्वायर्स सम एक्सप्लेनेशन इसको सॉल्व करने की, क्योंकि कुछ बातें जहन में रखनी पड़ती हैं। तो वो आप अगर कोई चाहता है कि ये मैं करूं तो इस वीडियो के कमेंट्स में बता दें कि मैं इसको एक्सप्लेन करूं या ना करूं, ठीक है। ये फिर इस तरह के स्टेप्स से यहाँ पे जाके ये आ, ये फॉर्म बनती है जिसमें ये वाला पार्ट जो है एल जी होता है, तो ये हम इसका Commutation Relation ऐसे प्रूव कर देते हैं। और इसी तरह जो एल स्क्वायर ऑपरेटर है और लेट्स से कोई भी L X L X L Y L Z में से कोई भी एक ले लिया तो एल एक्स के वो स्क्वायर निकालने नहीं पड़ेंगे, हम यहाँ पे कुछ कम्यूटेशन की आइडेंटिटी यूज़ करते हुए इसको प्रूव कर सकते हैं। एल एक्स एल स्क्वायर जो है L X square plus L Y square plus L Z square के इक्वल है टाइम्स एल एक्स, तो ये सारे Commutation Relation सबके अलहदा हो जाएंगे। L X square L X L Y square plus sign दरमियान में आ जाएगा। इसी तरह एल जी स्क्वायर और एल एक्स, तो ये फिर जो एल एक्स स्क्वेयर और एल एक्स है ना, ये दोनों एक ऑपरेटर और उसके ऑपरेटर का स्क्वायर, ये दोनों हमेशा कम्यूट करते हैं, मतलब दोनों एक ही तो हैं, तो वो हमेशा ज़ीरो आता है। तो ये चीज़ हम इसे ज़ीरो कर देंगे। फिर इनको एवेलुएट करेंगे, इनके लिए हम प्रोडक्ट रूल यूज़ करते हैं। ये प्रोडक्ट रूल है, यहाँ पे एल वाई स्क्वायर है, इसे लिख सकते हैं L Y times L Y, ठीक है, एल एक्स। तो इस पर ये वाला प्रोडक्ट रूल अप्लाई करते हुए फर्दर सॉल्व करेंगे और एंड पे जाके चीज़ें कैंसिल आउट चीज़ें कैंसिल आउट हो जाती हैं और ये हमारे पास इसका आंसर ज़ीरो आ जाता है। इसका आंसर ज़ीरो आ जाता है। तो इस तरह से ये प्रूव हो जाता है और दूसरों के लिए भी सेम इसी वे से प्रूव होगा। तो अगर किसी को एक्सप्लेनेशन चाहिए, मतलब मैं इसको डिटेल से डिराइव करूँ, सारे स्टेप्स करूँ, तो वो फिर कमेंट्स में बता दें। तो है लेडर ऑपरेटर को देख लेते हैं, उसकी थोड़ी सी डिटेल्स होंगी तो वो नेक्स्ट वीडियो में मैं अपलोड करूँगी।